नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 15 जनवरी, दिन सोमवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Block Agriculture Officer के दस सौ इक्यावन पदों पर निकली भर्ती। गुरु गोविंद सिंह जी का Prakash Parv आज से शुरू, बिहार के राज्यपाल को मिला न्योता। Bihar Board कक्षा दसवीं की परीक्षा के लिए Admit card जारी। patna में 18 जनवरी को दही खाओ इनाम पाओ प्रतियोगिता। इस वर्ग को लेकर PankajTripathi का बयान। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Block Agriculture Officer के दस सौ इक्यावन पदों पर निकली भर्ती। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से Block Agriculture Officer के दस सौ इक्यावन पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वह लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट B P S C dot B I S dot N I C dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की शुरुआत आज यानी कि 15 जनवरी 2024 से ही हो रही है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख अठारह अट्ठाईस जनवरी 2024 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी या संस्थान से संबंधित विषय में ग्रेजुएट होना जरूरी है और साथ ही आवेदकों की उम्र कम से कम 21 वर्ष और अधिकतम उम्र 37 वर्ष होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए एक बार जारी किए गए नोटिफिकेशन को जरूर देख लें। Bihar Board कक्षा दसवीं की परीक्षा के लिए Admit card जारी। अगर आप भी उन विद्यार्थियों में से हैं जो Bihar Board कक्षा दसवीं की परीक्षा में भाग लेने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड की ओर से कक्षा दसवीं की बोर्ड परीक्षा के लिए फाइनल Admit card जारी कर दिया गया है। ऐसे में विद्यालय के प्रधान स्टूडेंट के Admit card को तुरंत ही बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। मालूम हो कि विद्यालय के प्रधान को Admit card डाउनलोड करने के लिए मांगी गई डिटेल को दर्ज करनी होगी और फिर Admit card डाउनलोड कर उसे अपने हस्ताक्षर करके और मोहर लगाकर स्टूडेंट्स को वितरित करना होगा। छात्रों की जानकारी के लिए बता दें कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड की ओर से दसवीं कक्षा की परीक्षा का आयोजन 15 फरवरी 2024 से ही शुरू होने वाला है, जो कि 23 फरवरी 2024 तक किया जाएगा। वहीं इसके लिए प्रैक्टिकल एग्जाम का आयोजन बोर्ड की ओर से 18 जनवरी से शुरू किया जाने वाला है, जो कि 20 जनवरी 2024 तक आयोजित किया जाएगा। Bihari Birthday Special में आज हम बात करेंगे Rakesh Ranjan Kumar के बारे में। Rakesh Ranjan Kumar का जन्म आज के ही दिन अठारह सौ बहत्तर में हुआ था। यह एक भारतीय फिल्म निर्देशक और लेखक हैं। उन्होंने डियर फ्रेंड हिटलर का निर्देशन किया था, जिसका प्रीमियर 2011 में कॉन्स फिल्म फेस्टिवल में किया गया था। द हॉलीवुड रिपोर्टर में डुआने बायज ने इसे अयोग्य, कल्पित और ऊबर भयानक बताया था। Rakesh Ranjan Kumar के पास दिल्ली विश्वविद्यालय के हिंदू कॉलेज से हिंदी साहित्य में स्नातकोत्तर की डिग्री है। उन्होंने निर्देशक, लेखक, अभिनेता के रूप में कई मंचीय नाटकों में भाग लिए, जिनमें ओडिपस, पंच लाइट, सखाराम बाइंडर, जाति ही पूछो साधु की, होली एंटीगोन और वेस्ट साइड स्टोरी जैसी प्रस्तुतियां शामिल हैं। उन्होंने सुभाष घई की मुक्ता आर्ट्स के साथ साझेदारी में डीडी के लिए जमीर जैसे टीवी धारावाहिकों का निर्माण और निर्देशन भी किया है।
गुरु गोविंद सिंह जी का Prakash Parv आज से शुरू, बिहार के राज्यपाल को मिला न्योता। आज यानी कि 15 जनवरी से बिहार की राजधानी patna के patna सिटी में तख्त श्री हरमिंदर साहिब श्री गुरु गोविंद जी का महाराज के तीन सौ संतानवे प्रकाश उत्सव पर्व की शुरुआत हो रही है, जो कि 17 जनवरी तक मनाई जाएगी। ऐसे में इस Prakash Parv को लेकर जिला प्रशासन एवं गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की ओर से सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। patna के साहिब गुरुद्वारा के साथ साथ कंगन घाट पर श्रद्धालुओं के ठहरने और खाने पीने के लिए विशाल लंगर की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा सुरक्षा के भी चाक चौबंद इंतजाम किए गए हैं। बढ़ते ठंड को देखते हुए मेडिकल टीम की भी व्यवस्था कर दी गई है। बिहार के बाहर से आने वाले श्रद्धालुओं के लिए patna रेलवे स्टेशन एवं patna साहिब स्टेशन पर बस की व्यवस्था जिला प्रशासन के द्वारा की गई है। वहीं इस Prakash Parv को लेकर तख्त साहिब कमेटी के प्रधान जगजोत सिंह सोही और उपाध्यक्ष गुरु गुरुविंदर सिंह और महासचिव इंद्रजीत सिंह, उपाध्यक्ष लखविंदर सिंह, सदस्य हरपाल सिंह के द्वारा बीते दिन बिहार के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को न्योता भेज दिया गया है। राज्यपाल के द्वारा अभी न्योता को स्वीकार करते हुए प्रबंधकों को पहुंचने का आश्वासन दिया गया है। सरदार जगजोत सिंह सोही के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Prakash Parv में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष इकबाल सिंह लालपुरा सहित देश विदेश से धार्मिक और राजनीतिक शख्सियत शामिल होने वाले हैं। चुनाव आयोग ने मतदाताओं को दी है सुविधा। आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दल अपने सिरे से तैयारी में लग चुके हैं। एक तरफ जहां देश की दो सबसे बड़ी राष्ट्रीय पार्टी में कांग्रेस के राहुल गांधी जनता के बीच एक बार फिर से भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी के नरेंद्र मोदी कई अवसरों पर जनता के बीच पहुंच रहे हैं। इसी बीच Election Commission भी अपनी तैयारी तेज कर रहा। अब चुनाव आयोग की तरफ से एक चुनावी फरमान भी सामने आया है जो मतदाताओं को खुश कर सकता है। दरअसल यदि किसी भी मतदाता पहचान पत्र में उनकी फोटो धुंधली या गड़बड़ आती है तो मतदाताओं को मतदान से दूर नहीं रखा जाएगा, बल्कि मतदाता अपने आधार कार्ड या पैन कार्ड जैसे पहचान पत्र की मदद से भी मतदान कर सकेंगे। यानी यदि मतदाता अपनी व्यक्तिगत पहचान सत्यापित कर पाते हैं तो वे मतदान भी कर सकेंगे। अल्पसंख्यक समुदाय के छात्र छात्राओं को प्रबंधन से संबंधित प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी के लिए निःशुल्क कोचिंग। बिहार सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के द्वारा अल्पसंख्यक समुदाय के छात्र छात्राओं को प्रबंधन से संबंधित प्रतियोगिता परीक्षाओं जैसे कैट, मैट एवं एक्सएट की तैयारी हेतु निःशुल्क कोचिंग प्रदान की जा रही है। बता दें कि यह कोचिंग ललित नारायण मिश्र आर्थिक विकास एवं सामाजिक परिवर्तन संस्थान patna के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही। ऐसे में जो छात्र इस निःशुल्क कोचिंग का लाभ लेना चाहते हैं उसके लिए सरकार की ओर से कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके अनुसार छात्र छात्रा बिहार राज्य के अस्थायी निवासी होने चाहिए, अल्पसंख्यक समुदाय के सदस्य और न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता उनकी स्नातक होनी चाहिए। नामांकन संबंधी विशेष जानकारी के लिए दूरभाषा संख्या शून्य छह एक दो दो पाँच शून्य पाँच दो शून्य शून्य, मोबाइल नंबर नौ एक छह दो छह एक पाँच चार छह चार पर संपर्क करें।
Bihar Board इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा के रजिस्ट्रेशन की बढ़ी तिथि। अगर आप भी इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2025 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2025 के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने की तिथि को बढ़ा दिया गया है। इस बारे में जानकारी देते हुए बताया गया है कि इंटरमीडिएट सत्र 2023-25 के लिए राज्य के शिक्षण संस्थानों में ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ रहे विद्यार्थियों के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म 22 जनवरी 2024 तक विलंब शुल्क के साथ भर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए छात्र समिति की website senior secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर भर सकते हैं। वहीं ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन और शुल्क जमा करने में किसी प्रकार की सहायता के लिए हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन शून्य शून्य तीन नौ पर संपर्क कर सकते हैं। RTPCR सैंपल जांच में पूरे बिहार राज्य में गया जिला पहले स्थान पर पाया गया है। बता दें कि गया जिला में के सभी 24 प्रखंडों में RTPCR सैंपल से जांच करवाया जा रहा, जिसके तहत बीते दिन यानी कि 14 जनवरी को कल पाँच सौ बिरानवे सैंपल जांच किए गए हैं, तो वहीं 13 जनवरी को छह सौ चौवन, आठ जनवरी को 8,675 जांच किए गए हैं। ऐसे में गया जिले में सर्वाधिक सैंपल की जांच की गई है। 24 दिसंबर से आज तक कुल 8,500 से ऊपर सैंपल जांच किए जा चुके हैं। वहीं इस दौरान जिले में अब तक जितने कोरोना संक्रमित मिले हैं उनमें ज्यादातर संक्रमित स्वस्थ हो चुके हैं। बता दें कि 13 जनवरी तक गया जिले में 30 कोरोना संक्रमित मिले थे, जिनमें से 18 कोरोना संक्रमित अब स्वस्थ हो गए हैं। वहीं वर्तमान समय में 12 कोरोना संक्रमित एक्टिव हैं। इस बारे में गया जिला पदाधिकारी डॉक्टर त्याग रंजन एसएम के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि जिले के सभी प्रमुख स्थान अस्पतालों के साथ साथ गया हवाई अड्डे पर भी सैंपल की जांच की पूरी व्यवस्था रखी गई है। सभी जगह पर सावधानी बरती ही जा रही। patna में 18 जनवरी को दही खाओ इनाम पाओ प्रतियोगिता। मकर संक्रांति को लेकर patna डेयरी प्रोजेक्ट के प्रबंधक के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार की राजधानी patna में 18 जनवरी 2024 को दही खाओ इनाम पाओ प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। बता दें कि यह प्रतियोगिता patna डेयरी प्रोजेक्ट फुलवारी शरीफ परिसर में आयोजित की जाएगी। ऐसे में इसमें भाग लेने के इच्छुक उम्मीदवार 17 जनवरी शाम 5 बजे तक अपना निबंधन कर सकते हैं। इस प्रतियोगिता का आयोजन सुधा पिछले 12 साल से करते आ रहे हैं। वहीं अखिल भारतीय डेयरी विकास महासंघ की माने तो इस बार मकर संक्रांति के अवसर पर मिठाई दुकानों पर 3 लाख टन से ज्यादा दही की बुकिंग हुई है। ऐसे में अनुमान लगाया गया है कि मकर संक्रांति पर 40 लाख लीटर दूध और 15 टन दही की खपत होगी। वहीं इस वर्ष इस मौके पर शुगर फ्री और गुड़ की तिलकुट की मांग भी बढ़ी है। वहीं बाजार में बासमती चूड़ा की भी खूब खरीदारी हो रही। इसके अलावा कतरनी चूड़ा के साथ साथ बेतिया के मरचा चूड़ा की भी मांग बढ़ी है। Kisan Credit Card बनवाने के लिए ये दस्तावेज है जरूरी। अगर आप भी Kisan Credit Card योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इसके लिए एक क्रेडिट कार्ड जारी किया जाता है, लेकिन इस योजना का लाभ लेने के लिए आपके पास कुछ जरूरी दस्तावेज होने भी अति अनिवार्य है, क्योंकि अगर आपके पास ये दस्तावेज नहीं होंगे तो आपका पंजीकरण अटक सकता है। बता दें कि Kisan Credit Card बनवाने के लिए सबसे पहले आपको इसमें आवेदन के लिए एक फॉर्म भरना होता है, जिसमें आवेदनकर्ता को अपनी पूरी जानकारी देनी होती है।
और साथ ही इस फॉर्म के साथ कुछ जरूरी दस्तावेजों की कॉपी भी लगानी होती है, जिसमें पैन कार्ड की कॉपी भी शामिल है। इसके अलावा आवेदन करने के दौरान आपके पास दूसरे दस्तावेज के रूप में आधार कार्ड भी होने चाहिए। साथ ही एक पासपोर्ट साइज फोटो भी होनी अनिवार्य है। कोशिश करें कि अपनी नवीनतम फोटो ही फॉर्म में लगाएं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Kisan Credit Card की मदद से आप क्रेडिट कार्ड का लाभ ले सकते हैं। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे मिंटो टावर के बारे में। जमुई जिला मुख्यालय के पूर्व से लगभग 15 किलोमीटर की दूरी पर स्थित गिद्धौर में मिंटो टावर है। यह टावर बिहार के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से है। मिंटो टावर का निर्माण महाराजा रामेश्वर प्रसाद सिंह ने करवाया था। यह टावर लॉर्ड मिंटो भारत के गवर्नर जनरल और वायसराय की याद में बनवाया गया था, जो कि 10 फरवरी 1960 ईस्वी में यहाँ घूमने के लिए आए थे। काफी संख्या में पर्यटक यहाँ आना पसंद करते हैं। मिंटो टावर के समीप ही एक मंदिर भी है। गिद्धौर में बना मिंटो टावर का निर्माण चंदेल वंश के अंतिम राजा प्रताप सिंह के पिता महाराजा चंद्रचूड़ सिंह के ने अंग्रेज शासक लॉर्ड मिंटो के सम्मान में करवाया था। शाही बग्घी पर सवार होकर राजा प्रताप सिंह अपने पिता महाराजा चंद्रचूड़ सिंह के साथ लॉर्ड मिंटो की अगुवाई की और टावर तक आए थे। उसी दिन महाराजा ने सवारी हेतु फोर्ड की नई कार मंगवाई थी, जिस पर सवार होकर टावर से राजमहल तक महाराज और लॉर्ड मिंटो आए थे। चार साल में सोशल मीडिया के जरिए दस हजार नौ सौ इक्यावन लोगों से अपराधियों ने ठगे रुपए। बिहार में साइबर अपराध के मामले में लगातार बढ़ोतरी होते ही जा रही। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए साइबर पुलिस के द्वारा कई कोशिशें की जा रही हैं। बता दें कि पिछले चार सालों में बिहार में लगभग दस हजार नौ सौ इक्यावन केस ऐसे दर्ज किए गए हैं, जिसमें साइबर अपराधियों के द्वारा सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों से ठगी की गई है। साइबर अपराधी लोगों का प्रोफाइल को खंगाल रहे हैं, उनकी जरूरतों, रुचि और उनके फ्रेंड लिस्ट को ध्यान में रखकर ठगी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। जांच एजेंसियों की पड़ताल में आए आंकड़ों से यह जानकारी सामने आई है कि व्हाट्सएप से सबसे ज्यादा ठगी को अंजाम दिया जा रहा। इन चार सालों में साइबर अपराधियों के द्वारा बिहार में व्हाट्सएप के माध्यम से कुल 5,145 लोगों को ठगा गया है। वहीं इसके अलावा अन्य सोशल मीडिया जैसे टेलीग्राम के जरिए दो हजार पाँच सौ बहत्तर लोगों को, फेसबुक के जरिए चौदह सौ छियासी और इंस्टाग्राम के जरिए दस सौ चौदह लोगों से साइबर ठगी की गई है। इसके अलावा यूट्यूब के जरिए भी सात सौ चौंतीस लोगों से ठगी की जा चुकी है। बता दें कि बिहार में यूपीआई के जरिए बीस सौ बीस में बहत्तर लोगों से ठगी की गई थी, तो वहीं वर्ष दो हज़ार इक्कीस में पाँच सौ तीन, वर्ष दो हज़ार बाईस में दस सौ छियासी और वर्ष दो हज़ार तेईस में जुलाई माह तक चौदह सौ छियासी लोगों से ठगी की जा चुकी है। सेना में अग्निवीर भर्ती की डेट आ गई सामने। अगर आप भी उन युवाओं में से हैं जो भारतीय सेवा में भर्ती होने के लिए अग्निवीर भर्ती नोटिफिकेशन 2024 का इंतजार कर रहे थे, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार सेना भर्ती कार्यालय के हवाले से कहा गया है कि अग्निवीर भर्ती 2024 के लिए आवेदन की प्रक्रिया आठ जनवरी 2024 से शुरू होगी, जो कि 21 मार्च 2024 तक चलेगी। यह भर्ती पुरुष वर्ग में अग्निवीर, अग्निवीर क्लर्क और स्टोर कीपर, तकनीकी अग्निवीर ट्रेड्समैन और महिला मिलिट्री पुलिस पदों के लिए आयोजित की जाएंगी। इसके पहले चरण में लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी और उसमें पास होने वाले उम्मीदवारों को मेरिट के आधार पर भर्ती रैली में शामिल होने के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिजिकल टेस्ट होगा। इस भर्ती प्रक्रिया में दसवीं या बारहवीं पास युवक आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा वे भी आवेदन कर सकेंगे जो बोर्ड परीक्षा में शामिल हुए और रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। वहीं अग्निवीर ट्रेड्समैन के लिए आठवीं पास युवा भी आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा अग्निवीर तकनीकी के पदों के लिए आईटीआई किए हुए उम्मीदवारों को वरीयता दी जाएगी। बता दें कि योग्यता संबंधी डिटेल जानकारी अग्निवीर भर्ती नोटिफिकेशन आने के बाद मिलेगी। ईश्वर को लेकर PankajTripathi का बयान। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता PankajTripathi इन दिनों अपनी आने वाले फिल्म में अटल हूं को लेकर काफी चर्चा में बने हुए हैं। वहीं एक इंटरव्यू के दौरान PankajTripathi के द्वारा ईश्वर को लेकर बयान दिया गया था। उन्होंने कहा कि ईश्वर सबके साथ नहीं रह सकता तो वह माता पिता के रूप में मिलता है। मेरी मां मुंबई में हमारे साथ रहे, यही हम सबकी इच्छा है, लेकिन मुंबई में उनका मन नहीं लगता। उन्हें एयर कंडीशनर की हवा नहीं, सीधे पेड़ों से हवा आने वाली अच्छी लगती है। बाबूजी हर पल मेरी स्मृति में रहते हैं। उनकी स्मृति में शिक्षा के क्षेत्र में कुछ कुछ प्रयास करता रहता हूँ। किसी भी बच्चे को शिक्षित और कुशल बनाकर हम समाज में सबसे बड़ा योगदान कर सकते हैं। इसके साथ ही उन्होंने अपने आने वाले फिल्म मैं अटल हूं को लेकर कहा कि मेरे मन में पहला ख्याल यही आया कि क्या मैं इस किरदार को निभाने के योग्य हूं। मैंने पूरी ईमानदारी के साथ अपना काम किया है और इसका मूल्यांकन मैं दर्शकों पर छोड़ता हूं। उन्होंने कहा कि मैं अटल जी का बहुत बड़ा प्रशंसक रहा हूं। उनको सुनने उनको सुनने patna के गांधी मैदान की दो रैली में जाना मुझे अभी भी याद है। उन, उनकी बायोपिक करने का सबसे बड़ा खतरा मुझे यही समझ आया कि कहीं मैं उनकी मिमिक्री करता यानी नकल करता ना दिखूं। बतौर अभिनेता मैं उनका व्यक्तित्व जी सकता हूं, उनके विचार पढ़ सकता हूं, लेकिन उनकी आवाज वह मैं नहीं निकाल सकता। मैं उनके जैसा नहीं दिख सकता, उनके जैसा सुनाई नहीं दे सकता। लेकिन हाँ, अभिनय के जरिए मैंने यह करने की पूरी कोशिश की है कि मैं अटल हूँ। फिल्म देखकर लोगों के मन में करुणा और देशभक्ति का भाव जगे, बस यही हमारी कोशिश है। बिहार में अभी और बढ़ेगी ठंड। बिहार प्रचंड शीतलहर की चपेट में है। मौसम विभाग की माने तो अगले दो दिनों तक लोगों को ठंड से राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। मौसम विभाग के वैज्ञानिक अनूप कुमार चौबे ने बताया कि अगले 16 जनवरी तक रात के तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की और गिरावट हो सकती है और शीतलहर की रफ्तार अभी और बढ़ेगी। अगर तीन अगले तीन दिनों के लिए उत्तर पश्चिम और पूर्वी बिहार के क्षेत्रों में घना कोहरा छाए रहने का पूर्वानुमान जताया गया है। आज राज्य में एक या दो स्थानों में शीत दिवस होने की संभावना है। राज्य के उत्तर, दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण मध्य भागों में एक या दो स्थानों में घना कुहासा छाए रहने की संभावना है। इसके लिए विभाग की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं इसके अलावा राज्य के दक्षिण पूर्व भाग में एक या दो स्थानों में सुबह के समय हल्के से मध्यम स्तर का कुहासा छाए रहने की संभावना है और ग्रीन अलर्ट जारी किया गया है।
मेकअप आर्टिस्ट की दुनिया में बिहार की कोमल को सोनाक्षी सिन्हा ने किया सम्मानित। मेकअप आर्टिस्ट की दुनिया में muzaffarpur की रहने वाली कोमल पूरे दुनिया में अपना नाम कमाकर बिहार को गौरवान्वित कर रही हैं। अब तक इन्हें इनकी कला को लेकर कई बड़े सेलिब्रिटीज से सम्मान मिल चुका है। अभी हाल में ही कोमल ग्रेजेंट्स अवार्ड से सोनाक्षी सिन्हा के हाथों दिल्ली में सम्मानित हुई हैं। बिहार के कई जिलों से दुल्हन को सजाने के लिए लोग कोमल के पास पहुंचते हैं। muzaffarpur में सोनर पट्टी की रहने वाली कोमल का जीवन काफी संघर्ष में रहा। आगे चलकर कोमल ने ब्यूटिशियन के प्रोफेशन को चुना और अब अपनी मेहनत से हर जगह अपना नाम कमा रही हैं। बिहार एसटीएफ में मोस्ट वांटेड अपराधियों को गिरफ्तार करने का बनाया रिकॉर्ड। बिहार एसटीएफ के द्वारा पिछले एक साल में मोस्ट वांटेड अपराधियों को गिरफ्तार करने का रिकॉर्ड बनाया गया है। बता दें कि एसटीएफ की टीम के द्वारा राज्य के अड़तीस जिलों के पाँच मोस्ट वांटेड अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें से एक सौ छियालीस अपराधी ऐसे हैं जो विभिन्न जिलों के टॉप 10 और 20 अपराधी में शामिल हैं। इसके अलावा पुलिस के द्वारा एक लाख के इनामी फरार अपराधी बैजनाथ मांझी को भी गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि एसटीएफ के द्वारा पचास हजार के इनामी तेरह अपराधी और पच्चीस हजार के इनामी बारह अपराधियों को विभिन्न जगहों पर छापेमारी करते हुए गिरफ्तार किया गया है। इसके अलावा चौबीस अपराधियों को बिहार राज्य के बाहर उत्तर प्रदेश, झारखंड, दिल्ली, असम, उड़ीसा सहित अन्य जगहों से गिरफ्तार किया गया है। एक वर्ष में एसटीएफ ने सत्रह नक्सलियों को गिरफ्तार किया है। रोजगार मतलब नीतीश कुमार के नारे पर आरजेडी का सीधा जवाब। बीते शनिवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बिहार की राजधानी patna के गांधी मैदान में शिक्षकों को नियुक्ति पत्र का वितरण किया गया। वहीं शिक्षक नियुक्ति वितरण पत्र समारोह के पोस्टर में तेजस्वी यादव की तस्वीर न दिखाने पर राजद के प्रवक्ता शक्ति यादव के द्वारा बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि तेजस्वी का पंद्रह महीने का कार्यकाल बिहार का सर्वनिम्न काल है। तेजस्वी के पंद्रह महीने की सरकार पहले की पंद्रह साल की सरकार पर भारी है। डिप्टी सीएम के वादों और सीएम नीतीश के नेतृत्व में बिहार में रोजगार की बहार है। शिक्षा विभाग ने रिकॉर्ड सत्तर दिन के अंदर दो लाख सत्रह हजार शिक्षकों को नौकरी दी है। उन्होंने कहा कि बीजेपी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी बताती है, लेकिन नौकरी देने में तो विश्व रिकॉर्ड तो हमने बनाया है। विश्व में कहीं भी इतने कम दिनों में इतनी ज्यादा नौकरी नहीं दी गई है। इसको लेकर बीजेपी को चैलेंज देता हूँ। बिहार ने जातीय गणना करके नजीर पेश की है और पिछड़ी जातियों के लिए हमारी सरकार ने पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण दिया है। भाजपा कहती थी कि अगर भगवान भी आएंगे तो इन चार लाख लोगों को राज्य कर्मी का दर्जा नहीं दिया जाएगा। मोदी सरकार ने दस साल में सिर्फ सात लाख के आसपास नौकरी दी है। यह आंकड़ा भारत सरकार का ही है, जिसको संसद में मंत्री जितेंद्र सिंह के द्वारा पेश किया गया था। तेजस्वी और नीतीश की सरकार जो कहती है वह करती है। राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा से पहले सम्राट समेत इन नेताओं ने की मंदिरों की सफाई। बाईस जनवरी को अयोध्या में श्री राम लाल लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर सोलह जनवरी से शुरू होने वाले अनुष्ठानों का एक श्रृंखला मुख्य समारोह में पहले होगा। वहीं इस कार्यक्रम को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा लोगों से अपील की गई थी कि देश के तीर्थ स्थान की मंदिरों की साफ सफाई करें और स्वच्छता अभियान चलाएं, जिसको देखते हुए बीते दिन भाजपा राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के द्वारा दिल्ली में स्वच्छता अभियान का प्रारंभ किया गया है।
इसके बाद बीजेपी के सारे मंत्री, विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्री, प्रदेश अध्यक्ष, राज्यों के मंत्री समेत राज्यों के पदाधिकारी और सारे जनप्रतिनिधि के द्वारा स्वच्छता अभियान में हिस्सा लिया गया। बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी, भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री ऋतुराज सिन्हा समेत कई पार्टी नेताओं के द्वारा भी स्वच्छता अभियान में हिस्सा लिया गया है। बता दें कि पार्टी के नेता और कार्यकर्ता रोजाना औसतन दो से तीन घंटे तक का समय इसके लिए देंगे और लोगों को भी प्रेरित करेंगे। यह अभियान 22 जनवरी 2024 तक पूरे देश में चलने वाला है। रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर कांग्रेस की मीरा कुमार को मिला निमंत्रण। अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाले रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर आरएसएस नेता रामलला के द्वारा पूर्व लोकसभा अध्यक्ष और कांग्रेस नेता मीरा कुमार और पूर्व लोकसभा उपाध्यक्ष करिया मुंडा को इस समारोह में शामिल होने के लिए निमंत्रण दिया गया है। ऐसे में मीरा कुमार रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होंगी या नहीं, इसे लेकर उन्होंने अब तक कुछ भी नहीं कहा है। लेकिन बता दें कि कांग्रेस की ओर से यह पहले ही साफ किया जा चुका है कि सोनिया गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल नहीं होंगे। प्रशांत किशोर ने नरेंद्र मोदी को लेकर कह दी दिल पर चोट लगने वाली बात। जन स्वराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर के द्वारा चेरिया बरियारपुर में प्रेस वार्ता के दौरान देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि आप अपने एक वोट के महत्व को समझें, क्योंकि आपके वोट से देश का प्रधानमंत्री बनता है और देश चलता है। मोदी जी से आप लोग पांच किलो अनाज ले लेते हैं, लेकिन इससे आपकी गरीबी दूर नहीं हो जाएगी, आप अमीर नहीं हो जाएंगे। बच, बच्चे को तो मजदूरी के लिए जाना ही पड़ता है। वोट का महत्व कब समझेंगे आप लोग? उन्होंने कहा कि असल समस्या को दूर नहीं कीजिएगा तो कब तक अपने बच्चों को मजदूरी करवाइएगा। बच्चों को बाहर में भी गाली ही सुननी पड़ती है। बच्चे बाहर कितना कष्ट काट कर रहते हैं। आप मोदी जी का चेहरा देखकर वोट दे देते हैं, लेकिन क्या होता है, वह टीवी पर ही अपना चेहरा दिखाते हैं, आपका बच्चा वही मजदूर रह जाता है। इसलिए पढ़ाई के लिए वोट कीजिए। बिहार के बच्चे सिर्फ मजदूरी करने के लिए पैदा नहीं हुए हैं, बल्कि वे दूसरों को भी सलाह दे सकते हैं। जब बिहार के लोग बाहर जाते हैं तो बिहारी कहकर लोग उन्हें गाली देते हैं, उन्हें अनपढ़ और बेवकूफ बोलते हैं। लोग समझते हैं कि बिहार के लोग सिर्फ मजदूरी के लिए बने हैं, लेकिन उन्हें भी नहीं पता है कि बिहार के लोग देश चला सकते हैं। इसलिए मैं सभी लोगों से अपील करता हूं कि अपने बच्चे को पढ़ाएं और महत्वाकांक्षी बनाएं। बिहार के युवा देश को बदलने की ताकत रखते हैं। अगर कोई बिहारी दूसरे राज्यों में जाकर बिहार का झंडा लहरा कर आया है तो वह खराब नहीं है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। वर्ष उन्नीस सौ चौंतीस में नेपाल और भारत में बहुत जबरदस्त भूकंप आया था। उसमें करीब अठारह हजार लोगों की जानें गई। उन्नीस सौ उनचास को ब्रिटिश राज के भारतीय सेना के अंतिम अंग्रेज शीर्ष कमांडर जनरल रॉय बूचर से के एम करियप्पा ने भारतीय थल सेना के पहले कमांडर इन चीफ का पदभार ग्रहण किया था। उस दिन से पंद्रह जनवरी को सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारतीय खाद्य निगम उन्नीस सौ पैंसठ में स्थापित हुआ था। उन्नीस सौ अठासी में भारत के पूर्व गेंदबाज नरेंद्र हिरवानी ने वेस्ट इंडीज के खिलाफ अपने पहले टेस्ट मैच में ही सोलह विकेट लिए। यह उनकी ऐतिहासिक उपलब्धि है। ढाका में त्रिदेशीय बांग्लादेश, भारत तथा पाकिस्तान का शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ अंठानवे में प्रारंभ हुआ था। अठारह सौ छप्पन में अश्विनी कुमार दत्त का जन्म हुआ था, जो कि भारत के प्रसिद्ध राजनीतिज्ञ हैं।
सामाजिक कार्यकर्ता थे और देशभक्त भी थे। उन्नीस सौ इक्कीस में बाबा साहेब भोसले का जन्म हुआ था, जो कि राजनीतिज्ञ थे। उन्नीस सौ छप्पन में मायावती का जन्म हुआ था, जो कि राजनीतिज्ञ हैं। उन्नीस सौ सत्तावन में भानुप्रिया का जन्म हुआ था, जो कि अभिनेत्री हैं। उन्नीस सौ बिरासी में नील नितिन मुकेश का जन्म हुआ था। अठारह सौ अठासी में सैफुद्दीन किचलू का जन्म, जो कि पंजाब के स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्नीस सौ अड़तीस में चुनी गोस्वामी का जन्म, जो कि प्रसिद्ध भारतीय फुटबॉलर हैं। उन्नीस सौ छब्बीस में खासाबा जाधव का जन्म हुआ था, जो कि भारत के ऐसे पहले कुश्ती खिलाड़ी थे जिन्होंने हेलसिंकी ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था। सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में भारतीय इतिहास के प्रसिद्ध एक मराठा वीर सदाशिवराज भाऊ का निधन हुआ था। उन्नीस सौ अंठानवे में भारत के भूतपूर्व कार्यकारी प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा का निधन हुआ था। प्रसिद्ध फिल्म निर्माता और दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जीतने वाले तपन सिन्हा का दो हज़ार नौ में निधन हुआ था। दो हज़ार बारह में भारत की प्रथम महिला फोटो पत्रकार होमाई व्यारवाला का निधन हुआ था। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे आयकर रिफंड के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती हैं, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। आज हम बात करेंगे आयकर रिफंड के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक वायरल संदेश में दावा किया गया है कि प्राप्तकर्ता को पंद्रह हजार चार सौ नब्बे रुपए आयकर रिफंड को मंजूरी दे दी गई है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा कि यह दावा फेक है, इनकम टैक्स ने यह संदेश नहीं भेजा है। ऐसे घोटालों और अपनी व्यक्तिगत जानकारी साझा करने से बचें। फेसबुक और इंस्टाग्राम की तरह व्हाट्सएप पर भी लगेगा ब्लू टिक। व्हाट्सएप यूज करने वाले यूजर्स के लिए मेटा एक नया फीचर पेश करने वाली है। दरअसल जल्द ही व्हाट्सएप पर बिजनेस करने वाले यूजर्स को मेटा वेरिफिकेशन बैज मुहैया कर सकती है। व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट वाले यूजर्स अपने अकाउंट को वेरीफाई करवाकर उसमें वेरिफिकेशन टिक लगवा सकेंगे। मेटा ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक और इंस्टाग्राम पर इस सुविधा को पहले से ही लागू किया हुआ है, लेकिन अब कंपनी व्हाट्सएप पर भी वेरिफिकेशन की सुविधा शुरू करने वाली है। व्हाट्सएप के बारे में लेटेस्ट खबर देने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की एक रिपोर्ट के मुताबिक यूजर्स को व्हाट्सएप में आने वाले अगले कुछ अपडेट्स के बाद ही सेटिंग्स में ही एक नया ऑप्शन मिलेगा। इस विकल्प में यूजर्स को बिजनेस मेटा वेरिफिकेशन को खरीदने का ऑप्शन मिलेगा। इसका मतलब है कि एक्स की तरह व्हाट्सएप बिजनेस के लिए अगर आपको अपना अकाउंट वेरीफाइड करवाना है तो उसके लिए पैसे खर्च करने होंगे। हालांकि वेरिफिकेशन बैज लेने के लिए कितने रुपए खर्च करने पड़ेंगे इसके बारे में फिलहाल कोई जानकारी सामने नहीं आई है। नीतीश तेजस्वी के खिलाफ धरना देने patna में पहुंचे डेटा ऑपरेटर्स। बीते दिन बिहार की राजधानी patna में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के खिलाफ बिहार भर के डेटा ऑपरेटर्स के द्वारा धरना प्रदर्शन किया गया है। इस दौरान उनके द्वारा कहा गया कि बिहार सरकार के द्वारा आउटसोर्सिंग व्यवस्था को खत्म किया जाना चाहिए और उनके सेवाओं को अस्थायी किया जाना चाहिए। ऐसे में अगर सरकार के द्वारा उनकी मांग को पूरा नहीं किया जाता है तब आने वाले दिनों में वे अनिश्चित काल हड़ताल पर जाएंगे और सरकारी कार्यालय में होने वाले सारे कामों को ठप कर देंगे। बता दें कि धरना देने वाले डेटा ऑपरेटर्स का कहना है कि सरकार से उनकी यह मांग नहीं है कि उनके वेतन को बढ़ाया जाए, उनकी बस यही मांग है कि उनके सेवा को अस्थायी किया जाए। वहीं कुछ डेटा ऑपरेटर्स का कहना है कि सरकार के द्वारा उनके प्रति गंभीरता से नहीं सोचा जा रहा। उनका कहना है कि आउटसोर्सिंग व्यवस्था की वजह से राजस्व को क्षति होती है, इसलिए इस व्यवस्था को खत्म किया जाना चाहिए।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवाल में आपने कितने सही उत्तर दिए यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं।
हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को महायान नववर्ष और ओल्ड रॉक डे मनाया गया? ऑप्शन ए सात जनवरी 2024, ऑप्शन बी 6 जनवरी 2024, ऑप्शन सी 5 जनवरी 2024, ऑप्शन डी 4 जनवरी 2024। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सात जनवरी 2024। अगला सवाल, हाल ही में किसने बीच गेम्स का उद्घाटन घोघला में किया है? Option A Ashwini Vaishnaw, option B PM Modi, option C Nirmala Sitharaman, option D Anurag Thakur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अनुराग ठाकुर। अगला सवाल, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी किस योजना का अनावरण किया है? ऑप्शन ए मंगल योजना, option B space mission, option C Surya mission, option D Prithvi Vigyan Yojana. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पृथ्वी विज्ञान योजना। अगला सवाल, बिहार के किस शहर में सबसे अधिक तीर्थयात्री आते हैं? Option A Bodhgaya, option B Vaishali, option C Rajgir, option D Bhagalpur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बोधगया। अगला सवाल, शेरशाह की प्रशासनिक प्रयोगशाला किसको कहते हैं? Option A Sasaram, option B Delhi, option C Chunar, option D Patna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सासाराम।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रवि कुमार राम, राम नवीद मांझी, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, राजीव कुमार, अरसद अंसारी, गोनर शर्मा, अंशु गुप्ता, मुन्ना कुमार, अनवर करीम खान, सादुल्ला पल्लवी, राजेश पटेल, मोहम्मद साकिर हुसैन, पारो कुमारी, मंटू कुमार, पवन सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, अगर आप आज मकर संक्रांति का त्योहार मना रहे हैं तो कैसे मना रहे हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बनाने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।